जय माता दी। स्वागत है आप सभी का मेरे HSBHARDWAJ YouTube channel पर। आज मैं आपको अष्टमी व नवमी के 3 महा उपाय बताऊंगा। साथ ही एक चीज आप माता के सामने रख दें, आपकी सारी परेशानियां खत्म होंगी। पुत्र संतान सुख समृद्धि सब कुछ प्राप्त होगा। नवरात्रि के 9 दिनों में माता दुर्गा के 9 स्वरूपों की आराधना की जाती है। इससे भक्तों की मनोकामना पूरी होती है, माता की कृपा बनी रहती है। काफी ऐसी परेशानियां होती हैं जो इंसान को अंदर तक हिला देती हैं। मानसिक व शारीरिक परेशानियों के कारण इंसान फंस जाता है, संतान प्राप्ति नहीं हो पाती, घर में सुख शांति नहीं रहती, धन की बरकत नहीं हो पाती। अनेक प्रकार की ऐसी समस्याएं होती हैं जो इंसान परेशान हो जाता है। आज मैं आपको 3 ऐसे उपाय बता रहा हूं, अगर आप ये करते हैं तो आपको अवश्य लाभ मिलेगा, आपकी सारी परेशानियां दूर होंगी। यह उपाय आपको अष्टमी व नवमी के दिन करने हैं। माता रानी की कृपा से सभी भक्तों की मनोकामना पूरी हो। नवरात्रि के 9 दिन भक्त कठिन और विशेष उपासना करते हैं, लेकिन कई बार कुछ भक्त किन्हीं कारणों से पूजा नहीं कर पाते, शुरुआत की पूजा नहीं कर पाते, तो वह निराश ना हो, माता को प्रसन्न कर सकते हैं। जिस दिन कंच के आप बैठाएं उस दिन यह उपाय करने से माता प्रसन्न हो जाती हैं, मनवांछित फल प्रदान करती हैं, हर प्रकार की मनोकामना पूरी हो जाती है। जो लोग अष्टमी पूजते हैं वो अष्टमी को, जो नवमी पूजते हैं वो नवमी को। आपको क्या करना है, सुबह के समय स्नान करना है। स्नान करने के बाद में आपको सूर्य देव को अर्घ्य देना है। उसके बाद में तुलसी के चारों तरफ 9 दीपक जलाने हैं आपको। जहाँ पर तुलसी माता का पौधा हो वहां पर आपको अपनी मनोकामना बोल करके 9 दीपक तुलसी के सामने जलाने हैं, 9 दिन नवरात्रियों के नाम के। माँ तुलसी जी से घर की सुख शांति, समृद्धि, सफलता और सौभाग्य की प्रार्थना करें। इससे अवश्य ही आपकी मनोकामना पूरी होगी। उसके बाद में आपको माता दुर्गा के सामने भी 9 दीपक जलाने हैं। प्रत्येक दीपक में आपको एक एक लौंग डाल देनी है। फिर आपको क्या करना है, अष्टमी व नवमी के दिन आप माता के मंदिर जाएं। यह उपाय आपको मंदिर में ही करना है। अगर संभव हो सके तो घर मंदिर में जाएं, नहीं तो घर में भी आप कर सकते हैं। एक लाल चुनरी लेनी है आपको, और यह उपाय उनको करना है जिनको पुत्र सुख नहीं मिल पाया या संतान सुख नहीं मिला है, वह अपनी गोद भरवाएं।
पहला उपाय तो आपको तुलसी का करना है। दूसरा उपाय ये करना है कि लाल चुनरी लेनी है और लाल चुनरी के अंदर आपको एक मुट्ठी मखाने, एक मुट्ठी बतासे, एक सिक्का, पांच फल, ये आपको माता के सामने रख देने हैं। चुनरी माता को उड़ा देनी है और ये सामान आपको माता के सामने रख देना है। वहीं बैठ करके सर्वबाधा विनिमुक्तो धन्य धान्यम सुतन्वती मनुष्यामृत प्रसादम भविष्यति न संशय। या या देवी सर्वभूतेषु मां शक्ति रूपेण संस्था नमस्तस्यै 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 नमः। किसी भी मंत्र का या ओम दुम दुर्गाय नमः, इस मंत्र का आप जाप कर सकते हैं। जाप करने के बाद में वहां पर आपको कंचकों का पूजन करना है। जो सामान आपने माता के सामने चढ़ाया है वो रखा रहने दें अभी। अब आपको कंचकों का पूजन करना है। नौ कंचकों के चरण धोने हैं, उनके मोली बांधनी है और आपको भी एक मोली लेकर के माता के चरणों से स्पर्श करा करके पति पत्नी को बांध लेनी है। अब कंचकों को भोजन कराने के बाद में जो आपने माता को नैवेद्य अर्पण किया है, इस दिन माता को नौ प्रकार के नैवेद्य आपको अर्पण करने हैं। नवरात्रि के नौ दुर्गान के नाम से, नौ देवियों के नाम से नौ भोग आपको माता के लगाने हैं। खीर का, गाय के घी का, पान का, गुड़ का, मेवा का, इन सब चीजों का माता को भोग लगाना है। इस प्रकार से नौ चीजें आपको माता के सामने रखनी है। आप कंच के जब भोजन कर लें तो आपको क्या करना है कि जो आपने माता के सामने सामान रखा है उससे आपको गोद भरवानी है। किसी भी ऐसी महिला के हाथ से भरवा सकते हो, बुजुर्ग हो जिनके बेटे हों, या ब्राह्मण के हाथ से, ब्राह्मणी के हाथ से, जैसे भी आप गोद भरवा लें। जो सामान आपने माता के सामने रखा है वो जो चुनरी माता के ऊपर आपने उड़ाई है वो चुनरी ले ले प्रसाद के रूप में और उसी चुनरी की झोली बना करके आपको गोद भरवानी है। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। इस दिन कंचकों को जलेबी और खीर का प्रसाद जरूर आपको भेंट करना है। अब माता के सामने आपको क्या चढ़ाना है, जो आपने सामान आप चढ़ाया है माता के सामने वो ले लें। उसके बाद में भी अलग माता को आपको कुछ सामान चढ़ाना है। नौ कन्या का पूजन कर सके तो अति उत्तम है, लेकिन अगर संभव ना हो, नौ कन्या ना मिले तो एक छोटी सी प्यारी सी कन्या को लाल रंग की समस्त सुंदर सामग्री भेंट करें। इनमें खेल सामग्री, परिधान, श्रृंगार सामग्री, फूल, फल, मिठाई और दक्षिणा हो, ये सामान आप उस कंचकों को भेंट कर दें। नौ ना मिले तो एक कंचकी की आप पूजा करें।
नवरात्रि के अंतिम दिनों में सुहागन स्त्री को चांदी की बिछिया, कुकुम जो चांदी की डिब्बी में हो, पायल, अम्बे माता को चांदी का सिक्का व श्रृंगार की सभी चीजें माता के सामने आपको रखनी है। ये चीजें आपको माता के सामने जरूर रखनी है। इनका विशेष महत्व है। इस प्रकार के उपाय करने से आपको लाभ मिलेगा और माता की कृपा से आपकी सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी। विशेष ही अच्छा उपाय है ये। अगर आप इस प्रकार से ये उपाय करेंगे तो आपकी मनोकामना पूरी होगी। तीसरा उपाय है कि आपने माता के सामने कलश की स्थापना की थी। कलश के ऊपर जो नारियल है वह भी आपको प्रसाद के रूप में लेना है और कलश के अंदर जो सामान है, कलश के अंदर जो सामान था वो भी आपको ले लेना है। माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए दुर्गाष्टमी की रात में किसी प्राचीन मंदिर में जाकर देवी माँ के चरणों में 8 कमल के पुष्प अर्पण करें। साथ ही मंत्र बोले ओम ह्रीं श्रीं क्लीं चामुंडा देव्य नमः। जिस मनोकामना से आप करेंगे वह मनोकामना आपकी पूरी होगी। अपने जीवन के दुर्भाग्य को दूर करने के लिए माँ दुर्गा के सामने अष्टमी के दिन घर के मुख्य दरवाजे पर रात 12 बजे गाय के घी का एक बड़ा सा दीपक जला दें। यह अचूक टोटका है, इसके करने से लाभ मिलता है। घर के परिवार में सुख शांति के लिए अष्टमी की रात को अपने घर में दुर्गा मंदिर में माता दुर्गा के सामने इस मंत्र का पाठ करें जो आपके सामने है। इन उपायों को करने से हर प्रकार की परेशानी दूर हो जाती है। धन के स्रोत बढ़ाने के लिए अष्टमी की रात माँ गौरी के स्वरूप को दूध से भरी कटोरी में विराजित कर चांदी का सिक्का अर्पण करें। इसका विशेष महत्व होता है। तो इस प्रकार से इन उपायों करें, आपकी मनोकामना पूरी होगी। माता दुर्गा का आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा।